Hello and welcome to Renaissance 2.0। मैं हूं shivang bharadwaj और आज हम शुरू करेंगे class 11 की Political Science की बुक 2 का थर्ड चैप्टर Equality. अब Equality का जनरल मतलब सबको पता है, यानी एक समान होना। पर सोचने वाली बात यह है कि Equality का कॉन्सेप्ट हम Political Science में क्यों पढ़ रहे हैं। अगर आपने ये समझ लिया तो बाकी चैप्टर आपके लिए बाएं हाथ का खेल होगा। तो अब हम टाइम में थोड़ा पीछे जाके देखें तो Equality का कॉन्सेप्ट Political Science में तब आया जब भी लोगों को लगा कि उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई। जैसे जब अंग्रेज़ इंडिया आए और उन्होंने हमारे साथ भेदभाव किया, हम पे जुल्म किया, तब हमने बोला कि भाई हमें फ्रीडम और Equality चाहिए। ऐसे ही जब भी कहीं दुनिया में नाइंसाफ़ी हुई है तब लोगों ने दूसरों को याद दिलाने के लिए कि भाई हम भी ह्यूमंस हैं, इंसान हैं, Equality की बात की है। तो Equality को हमेशा हम इनइक्वालिटी के साथ ही पढ़ेंगे। अब एक बार Equality की डेफिनेशन देख के इसे दोबारा समझ लेते हैं। Equality एक ऐसा शब्द है जिसका मतलब है हर इंसान के साथ एक जैसा व्यवहार और हर इंसान को बराबर इज्जत। ऐसा नहीं कि कोई अमीर है तो उससे हम ज़्यादा तमीज़ से बात कर रहे हैं या कोई गरीब है तो उससे बदतमीज़ी से, नहीं, सबको इक्वल रिस्पेक्ट। अच्छा, सिर्फ बराबर रिस्पेक्ट ही नहीं बल्कि हम लोगों में भेदभाव भी नहीं कर सकते, चाहे वो किसी भी बेसिस पे क्यों ना हो, चाहे वो कलर पे हो, चाहे वो कास्ट पे हो यानी जाति पे, चाहे जेंडर पे या धर्म पे या इकोनॉमिक स्टेटस यानी पैसे पे हो। ठीक है, किसी भी हालत में हम भेदभाव नहीं कर सकते। लेकिन इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो क्या हैं हम जल्दी देखेंगे। तो Equality का मतलब सबके साथ एक जैसा व्यवहार और किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किसी भी हालत में। इसी डेफिनेशन में एक छुपा हुआ मतलब भी है, वो क्या कि आप एक तरफ ये बोल रहे हो कि किसी के साथ भेदभाव नहीं करना, तो जो गरीब है सोसाइटी में वो कहाँ से उस लेवल पे आएगा कि वो अमीर लोगों के साथ खड़ा रह सके। इसके लिए ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि उन्हें बराबर अपॉर्चुनिटी भी दें। तो Equality का मतलब ये भी है कि हर इंसान को बराबर हक मिले और बराबर अपॉर्चुनिटीज़ मिले अपने टैलेंट और स्किल्स को डेवलप करने के लिए। इसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में यानी संविधान में आर्टिकल 16 में बताया गया है। और ध्यान रहे कि ये राइट एक फंडामेंटल राइट है और इसे कोई भी आपसे ले नहीं सकता, चाहे वो खुद सरकार क्यों ना हो। अब एक बार इनइक्वालिटीज़ के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो इनइक्वालिटी भी दो तरीके से होती हैं, एक होती है नेचुरल और दूसरी होती है सोशल। नेचुरल इनइक्वालिटी वो होती है जो हमें अपने आप मिलती है और उस पे हमारा कोई बस नहीं चलता। जैसे अगर कोई अपाहिज पैदा हुआ है तो वो एक नेचुरल इनइक्वालिटी है इंसानों में, या अगर किसी के पास कोई बहुत अच्छा टैलेंट है तो वो भी एक तरीके से नेचुरल इनइक्वालिटी ही है।
ऐसी चीज़ों पे समाज का कोई बस नहीं चलता। दूसरी तरफ सोशल इनक्वालिटीज़ वो होती हैं जो समाज खुद बनाता है। इसमें जब हम लोगों के साथ भेदभाव करते हैं या किसी इंसान की मजबूरी का गलत फ़ायदा उठाते हैं, वो सोशल इनक्वालिटी माना जाता है। अभी तक हमने ये तो देख लिया कि नेचुरल इनक्वालिटी पे हमारा ज़्यादा बस नहीं चलता, पर अब ये देखते हैं कि समाज में हम किस किस एरिया में equality लाने की कोशिश करते हैं। ये तीन एरियाज हैं। पहला पॉलिटिकल Equality, दूसरा सोशल Equality और तीसरा इकोनॉमिक Equality. ठीक, अब तीनों को एक एक करके समझते हैं। तो पॉलिटिकल Equality का मतलब है सबको समाज में बराबर अधिकार यानी राइट्स। जैसे हर इंसान जो 18 साल से बड़ा है उसे वोट करने का हक होना चाहिए या इलेक्शंस में खड़े होने का हक होना चाहिए। सबको अपनी बात खुल के कहने का भी हक होना चाहिए, जिसे हम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी बोलते हैं। इसी टाइप के राइट्स पॉलिटिकल राइट्स में आते हैं। दूसरा है सोशल Equality. उसका मतलब है समाज में सबके साथ एक जैसा व्यवहार। यहाँ हम किसी के रिलीजन के बेसिस पे या कास्ट के बेसिस पे या जेंडर के बेसिस पे लोगों के बीच में भेदभाव नहीं कर सकते। हर इंसान बराबर है, उसे सोसाइटी में बराबर रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए। फाइनली तीसरा है इकोनॉमिक Equality. इसका मतलब है समाज में सबको बराबर रिसोर्सेज मिलने चाहिए। जैसे for example equal pay for equal rights, यानी अगर दो लोग सेम काम कर रहे हैं तो उन्हें सेम पैसे मिलने चाहिए। जैसे हमने काफ़ी सुना और देखा है, अक्सर फीमेल्स इसका शिकार होती हैं। ठीक ऐसे ही सबको अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग यानी क्षमता के अनुसार काम करने का हक भी होना चाहिए। अब एक बार मार्क्सियन और लिबरल पॉइंट ऑफ व्यू को भी समझ लेते हैं, क्योंकि ये दो इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज हैं। आइडियोलॉजी का मतलब है विचारधारा यानी सेट ऑफ आइडियाज़। तो अगर Equality की बात करें, इसमें ये दो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आइडियोलॉजीज हैं। जो मार्क्सियन थ्योरी है उसे नाइनटीन्थ सेंचुरी में कार्ल मार्क्स ने दिया था। उनका मानना था कि जो इनइक्वालिटी का सबसे बड़ा रीज़न है वो है प्राइवेट ओनरशिप ऑफ रिसोर्सेज, यानी जो समाज के रिसोर्सेज हैं उस पर सिर्फ कुछ लोगों का और कंपनीज का ही हक है, जिसकी वजह से ये सारे रिसोर्सेज सिर्फ कुछ लोगों के पास ही सिमट के रह गए हैं और गरीब हमेशा पिसता रहता है। उनका मानना था कि इन सारे रिसोर्सेज पे सिर्फ गवर्नमेंट का कंट्रोल होना चाहिए ताकि वो सबको बराबर रिसोर्सेज बांट सकें। इससे कोई बहुत ज़्यादा अमीर भी नहीं होगा और कोई बहुत ज़्यादा गरीब भी नहीं होगा। तो जो लिबरल पॉइंट ऑफ व्यू था वो मार्क्सियन व्यू का बिल्कुल उल्टा था, ऑपोजिट था। उनका मानना था कि ये जो गवर्नमेंट है उनको बस ये देखना चाहिए कि लोगों का एक minimum standard of living maintain रहे, यानी उनकी बेसिक ज़रूरतें पूरी होती रहें और सबको बराबर अपॉर्चुनिटीज़ मिलें अपने आप को प्रूव करने के लिए। इन दोनों आइडियोलॉजीज़ के अलावा एक तीसरी आइडियोलॉजी भी है जो है सोशलिज्म की।
ये आइडियोलॉजी काफ़ी हद तक मार्क्सियन आइडियोलॉजी के साथ सिमिलर है। जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो ये कि सोशलिज्म बोलता है कि हर एरिया में गवर्नमेंट का कंट्रोल ज़रूरी नहीं है, सिर्फ कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज में काफ़ी है, जैसे एजुकेशन या हेल्थ। सोशलिज्म का मेन आइडिया था कि समाज में जो एग्जिस्टिंग इनइक्वालिटीज़ हैं उन्हें कैसे ख़त्म किया जाए। तो इसीलिए उनका मानना था कि सरकार को हर एरिया में कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, बस कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज में ही कंट्रोल करने की ज़रूरत है। इंडिया में सोशोलॉजिस्ट आइडियोलॉजी के एक बड़े सपोर्टर रहे हैं जो थे राम मनोहर लोहिया, और उन्होंने इंडिया में पांच टाइप की इनइक्वालिटीज़ को आइडेंटिफाई किया था। पहला, inequality between men and women, यानी मेल्स और फीमेल्स में भेदभाव। दूसरा, inequality based on colour of skin, यानी रंग के बेसिस पे भेदभाव। तीसरा, कास्ट, यानी जात पात का भेदभाव। चौथा, कॉलोनियलिज्म, यानी जो देश दूसरों पे कब्जा करते हैं, जैसे अंग्रेजों ने किया था इंडिया पे। और पांचवा, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, यानी फाइनेंशियल या आर्थिक भेदभाव। अब एक कॉन्सेप्ट और है जो हमें पढ़ना है और हमने कई बार इसे अपनी डेली लाइफ में भी सुना है, और ये है फेमिनिज्म का। फेमिनिज्म का मतलब है मेन और वुमेन दोनों के लिए बराबर अधिकार। अब कई बार लोगों को फेमिनिस्ट वर्ड सुन के लगता है कि सिर्फ फीमेल्स ही फेमिनिस्ट होती हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। फेमिनिस्ट मेल या फीमेल कोई भी हो सकता है जो ये सोच रखते हैं कि औरत और आदमी को बराबर अधिकार मिलने चाहिए। फेमिनिस्ट का मानना है कि इस जेंडर इनइक्वालिटी के पीछे पेट्रियार्कल सोसाइटी बहुत बड़ा रीज़न है। पेट्रियार्कल सोसाइटी का मतलब ऐसा समाज जहां हमेशा मेल्स को ऊपर रखा गया और फीमेल्स के साथ भेदभाव हुआ, और फेमिनिस्ट इसी भेदभाव को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। अब देखते हैं कि किन तरीकों से हम equality को प्रमोट कर सकते हैं सोसाइटी में। तो इसके तीन मेजर तरीके हैं। पहला है एस्टैब्लिशिंग फॉर्मल equality, यानी वो सारे राइट्स जो equality को रोकते हैं उन्हें हटाना चाहिए। इसे अगर एग्जाम्पल से समझें तो जैसे पहले सबको वोट करने का अधिकार नहीं था, वो सिर्फ खास लोगों के लिए था। या फिर जैसे फीमेल्स को कितने कामों से दूर रखा जाता था, जैसे उन्हें ड्राइव करना अलाउड नहीं था, काम करना अलाउड नहीं था बहुत से फील्ड्स में। और इसीलिए आज ज़्यादातर मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशंस यानी संविधानों में हमें ऐसे भेदभाव को रोकने के लिए तरीके मिलते हैं। दूसरा है equality थ्रू डिफरेंट ट्रीटमेंट। ये इंटरेस्टिंग है। इसमें हम बोलते हैं जो समाज के कमज़ोर सेक्शंस हैं, चाहे वो आर्थिक रूप से हों या किसी और तरीके से, उनके लिए स्पेशल प्रोविजंस होनी चाहिए, यानी उन्हें थोड़ा स्पेशल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। और ऐसा हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक तरफ तो हम ये बोल रहे हैं कि सबको बराबर प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए कंपटीशन के लिए, पर हम ये भूल जाते हैं कि सबके पास बराबर रिसोर्सेस नहीं होते। तो पहले हमें ऐसे लोगों को बराबर प्लेटफॉर्म पे लाना है ताकि वो इक्वली सबके साथ कंपटीशन कर पाएँ।
इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है रिजर्वेशन पॉलिसी ऑफ इंडिया, जिसमें S C, S T, O B C और भी कई पिछड़े हुए सेक्शंस के लिए खास प्रोविजंस हैं। तीसरा है अफर्मेटिव एक्शन। अब हमारी सोसाइटी में इनइक्वालिटी इतने सालों से है और ऐसी मेंटालिटी को एकदम से ख़त्म नहीं किया जा सकता। इसीलिए सिर्फ पॉलिसी से कुछ नहीं होगा, बल्कि कुछ एक्शंस भी होनी चाहिए जो इस बदलाव को सपोर्ट करें। जैसे पिछड़े दलों के लिए एजुकेशन और जॉब्स में रिजर्वेशन। अब इस स्कीम के पीछे काफ़ी डिबेट होती है कि ऐसा होना चाहिए या नहीं, बट अगर हमें सोसाइटी को बराबर बनाना है तो जो लोग वाकई में भेदभाव का शिकार रहे हैं उनके लिए स्पेशल प्रोविजंस ज़रूरी हैं। अब इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक, पॉजिटिव या प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन। तो पॉजिटिव या प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन वही होता है जो हमने जस्ट अभी पढ़ा, यानी सोसाइटी के कुछ ऐसे लोगों के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजंस जो इनइक्वालिटी के शिकार रहे हैं पास्ट में। आई नो ये कॉन्सेप्ट Equality के कॉन्सेप्ट को कॉन्ट्राडिक्ट करता है, बट अगर आप इसे एग्जाम्पल से सोचो तो समझ आएगा। फॉर एग्जाम्पल, एक तरफ पार्थ नाम का एक बच्चा है जो काफ़ी अमीर घर से बिलोंग करता है और दूसरी तरफ हिमालय नाम का बच्चा जो काफ़ी गरीब घर से है, और दोनों ही एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। पार्थ के पास तैयारी के लिए महंगी बुक्स हैं, प्राइवेट कोचिंग है, एयर कंडीशन रूम है पढ़ने के लिए, और हिमालय के पास कुछ भी नहीं, सिर्फ एक फटी पुरानी सी बुक है। तो अब आप सोचो कि ऐसे में क्या दोनों के बीच का कंपटीशन जायज़ होगा? नहीं ना। इसीलिए प्रोटेक्टिव या पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन का कॉन्सेप्ट आया जो इन वीकर सेक्शंस को उस लेवल तक लाने में मदद करता है जहां कंपटीशन जायज़ रहे। तो यहाँ ख़त्म होता है हमारा Equality चैप्टर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। I'll see you in the next chapter. Till then, keep learning. Thank you.